गुड मॉर्निंग टू और कम्प्यूटर क्लास फेफ्थ के लिए लास्ट टाइम आपको चैप्टर फर्स्ट पढ़ा है था आई तिंग आप सबने उम्बर कर लिया होगा ये जो पढ़ा है था वाट इच कम्प्यूटर में पाट्स आप कम्प्यूटर मॉनिटर कीबोर्ड माउस और सीपी यू और कम्प्यूटर कहां कहां यूज होता है सॉप्स में रेल्वे स्टेशन, ऑस्पिटल, होटल, होम, स्कोल, आपिस और बैंक्स नौढ वी यर गुएंग तो इस्टेडी ये, what makes a computer powerful ऐसी क्या चीज होती है, जिससे की computer powerful बनता है कम्प्यूटर powerful कैसलिए बनता है, क्योंकि सब को पता है क्या है क्या चीज होती है सब से फेल है point, speed क्या होती है, speed स्टूर्पीड नॉर्मल नॉर्मल जो एंडेट टाइम्स जदा यह रहती है लास्ट सेशन में लास्ट क्लास में आमने यह पढ़ा था का एंडेट टाइम्स एक्स्टरा स्पीड होती है यह modern computer works very fast and can do billions of calculation per second per second में बड़ी से बड़ी calculation solve कर लेता है इसलिए computer powerful होता है second storage, एक computer can store a large amount of information बहुत बड़ी information यह store कर लेता है उसके पास hardics होती है उस hardics में वो कितनी भी information SEO कर सकता है जिसको computer mobile की वासना में memory card भी बोला जाता है versality, बहुत सारे function एक साथ multi-purpose काम करता है एक computer is multi-purpose machine that can perform many tasks बहुत सारी tasks यह perform करता है is used in almost all the field और field में यह computer useful होता है आगे diligence, diligence मतलब यह कभी tired नहीं होता है मतलब इसको ऐसा नहीं कि थोड़ा काम किया उसके बाद जैसे human beings बोलता है कि हम tired हो गए हम ठक गए लेकिन computer does not get tired it can work for the long hours बहुत लंबे समय तक computer work कर सकता है and last one reliability यह computer is a quite reliable it gives a accurate result क्या देता है यह computer accurate result देता है it does not make any mistake और यह कोई भी mistake नहीं करता है अब यह इसके कौन-कौन से function है what makes the computer powerful इसमें यह आपको याद करने के लिए आप यहाँ पर point लगा दो one number, two number, three, fourth and fifth इससे आपको याद करने के लिए आसानी रहेगा ssvdr, shortcut मैं ऐसे भी याद इसमें कर सकते है अब आज के लिए जो number के आपको यह पांचों point लिखने हैं और यह question आपको इसमें लिखना है what makes a computer powerful मलब computer किच किच चीज को लेके powerful होता है इसके answer में आपको पहले यह point लिखना है speed, storage, versality, resiliency and reliability और उसके बारे में आपको यह सब अंदर की detail point wise point आपको इसमें so करनी है और यह homework आपको करना है आज के लिए इतना ही thank you आप आपको करना है आपको